Class 10 कक्षा 10 Employability Skills देख रहे हैं। इसमें कोड है 402 और यूनिट देख रहे हैं self management skills. हम चर्चा करने वाले हैं Stress management की, कैसे तनाव मुक्त रहा जाए और कैसे तनाव का प्रबंधन किया जाए। self management यानी कि सेल्फ पहले क्या होता है? सेल्फ मतलब होता है आप। तो जैसे आपने मैनेजर सुना होगा, मैनेजर क्या होता है? बहुत सारे लोगों को मैनेज करता है, चीज़ों को मैनेज करता है। लेकिन जब अपने आप को मैनेज करने की बारी आती है, यानी कि अपने आप का प्रबंधन करना होता है, जिसको हम सेल्फ कंट्रोल भी कहते हैं, जिसको हम स्वनियंत्रण भी कहते हैं, इसका मतलब ये है हमारे पास कितनी एबिलिटी है, कितनी काबिलियत है कि हम अपने इमोशन को, यानी हंसी, खुशी, एंगर, थॉट्स जो हमारे दिमाग से निकलती हैं चीज़ें, हम सोचते हैं, और हमारा क्या व्यवहार है, व्यवहार अलग-अलग सिनेरियो में, अलग-अलग परिस्थितियों में, अलग-अलग सिचुएशन में। इसमें बहुत सारी चीज़ आती है। जैसे पहले तो अपने आप को मोटिवेट करते रहना है, यानी कि आगे बढ़ने के लिए एनर्जेटिक रहना है, ऊर्जावान रहना है, और आगे की ज़िंदगी के जो हमारे ध्येय हैं, हमारे गोल हैं, हमारे लैंडमार्क हैं, उनको कैसे हम अपना प्रतिबंधित करें और उसके तरफ हम आगे बढ़ें। जो लोग जिनके पास बड़ी स्ट्रॉन्ग या कहें कि बहुत प्रखर या प्रचुर मात्रा में वो स्किल या हुनर होता है जिसमें वो अपने आप को मैनेज कर सकते हैं, अपने ऊपर नियंत्रण कर सकते हैं, वो हमेशा दूसरों से बेटर होते हैं। जितने भी नौकरी देने वाले लोग हैं, कंपनियां हैं, वो उन लोगों को ज़्यादा पसंद करती हैं, उनको ज़्यादा नौकरियां देती हैं जिनके पास ये हुनर है अपने आप को मैनेज करने का, अपने आप पे नियंत्रण रखने का। self management की अगर मैं बेसिक्स की बात करूं तो अगर ज़िंदगी के किसी भी आयाम को ले लें, आप घर की बात करें, हाउस की बात करें, अपने पर्सनल रिलेशनशिप की बात करें, या आप थोड़ा सा बाहर चले जाइए, लोगों से सोशल लाइफ के बारे में बात करिए, या फिर आप ये भी कह सकते हैं कि प्रोफेशनल लाइफ, हर जगह ये चीज़ें self management, अपने आप पे नियंत्रण रखना बहुत ज़रूरी हो जाता है। बहुत सारे ऐसे तरीके हैं और कोशिश हमें करनी चाहिए कि चाहे हर डिसिप्लिन हो, जो डिसिप्लिन का मतलब क्या होता है कि रूल्स और रेगुलेशन को फॉलो करना, जितने भी कानून नियम हैं उनको हम फॉलो करें और उनको मानें। समय बहुत बड़ी चीज़ है, समय को हम किसी किस तरीके से मैनेज करेंगे, हमारे ज़िंदगी के जो आयाम हैं उनको कैसे तय करेंगे, कोई दिक्कतें आती हैं उनको प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व करेंगे, कैसे उन पे उनसे निदान पाएंगे, लोगों के साथ किस तरीके से काम करेंगे, इसको हम टीम वर्क कहते हैं। और जो काम जिस चीज़ की पढ़ाई की है, जिस चीज़ की लिखाई की है, नहीं भी की है, तो जो भी काम में आप माहिर हैं उसको कितने अच्छे से करते हैं। यहाँ पर आप देख रहे हैं एक बच्चा है, उसको कहा गया है कि देखिए ये कैंडी या चॉकलेट या जो भी टॉफ़ी है इसको नहीं लेना है, तो ये बेचारा सेल्फ कंट्रोल कर रहा है और ये जब कर सकता है तो हम तो समझदार लोग हैं। कौन कौन सी चीज़ें हमको मास्टर करनी चाहिए अगर हमको ज़िंदगी में सक्सेस पानी है? तो पहली चीज़ इसमें जो पहला हुनर आता है या पहली कोशिश होगी वो होगी सेल्फ अवेयरनेस। इसका मतलब हम क्या हैं, हमको अपने दोस्तों से, यारों से, अपने सगे संबंधियों से अपने बारे में जानकारी लेनी होगी। अपनी पर्सनालिटी या फिर हमारा हम जो हैं, हम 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 इनसाइड से क्या हैं, हम सोचते क्या हैं, वो सब हमें पता होना चाहिए। और जो काम हम करना चाहते हैं उस किस काम में हम अच्छे हैं वो हम जानें। और अगर कोई ऐसी सिचुएशन आती है, ऐसी कोई परिस्थिति बनती है, उसको हम कैसे हैंडल करें, उसका सामना कैसे करें और उसको किस तरीके से अच्छी तरीके से हम पार पा पाएँ, ये सेल्फ अवेयरनेस होता है, अपने बारे में जानकारी। उसके बाद आती है रिस्पॉन्सिबिलिटी। रिस्पॉन्सिबिलिटी का मतलब होता है जिम्मेदारी। जिम्मेदारी कोई भी काम हो रहा हो, जैसे फॉर एग्जांपल आपके टीचर ने आपको कोई काम दिया, उसको आप करिए, कंप्लीट करिए। मान लीजिए मंडे तक देना है तो मंडे तक आप दे दीजिए उसको, संडे को कंप्लीट कर लीजिए। और एक और चीज़ है, अगर आप नहीं कर पाते हैं किसी कारणवश, हमेशा नहीं कर पाते हैं, तो आपको ये बताना होगा या पहले ही इन्फॉर्म करना होगा, पहले ही उनको जानकारी देनी होगी कि मैं इस इस कारण से नहीं कर पाया। लेकिन कोशिश करिए हमेशा जिम्मेदारी से काम करें। टाइम मैनेजमेंट, समय जो है किसी के लिए नहीं रुका आज तक, हमेशा बढ़ता रहता है। तो अपने एक टाइम टेबल बनाइए, उसको रिलीजियसली, धार्मिक जैसे धर्म का पालन करते हैं लोग वैसे पालन करिए। कोई भी अपनी ज़िंदगी में अगर आपने ऐसे ऐसी आदतें पाली हैं या ऐसी चीज़ कर रहे हैं जिसका कोई औचित्य नहीं है, जो आपका समय ख़राब कर रहा है, उसको पहली फुर्सत में बाहर फेंक दीजिए, हटा दीजिए अपनी ज़िंदगी से। एडेप्टेबिलिटी की जहाँ तक बात आती है, यहाँ पर देखिए, इससे अच्छा ज़्यादा ज़्यादा समझ में आएगा आपको। ये जितनी छतरी है उतने ही आप हैं, जितना चादर है उतने पैर फैलाइए, ये तो अलग बात है। लेकिन एक और चीज़ इसमें आती है कि जो सिचुएशन, जो सिनेरियो या जो भी परिस्थितियां परिवर्तित होती हैं, उस हिसाब से आप अपने आप को परिवर्तित कीजिए, अपने आप को चेंज कीजिए। क्योंकि कई लोग ऐसे होते हैं जो कहते हैं नहीं मैं ये नहीं कर सकता, ना ये नहीं हो सकता, ऐसा नहीं करना है, बिल्कुल वो नहीं होना है, मैं ऐसा कर ही नहीं सकता, मैं this is how I am, ये नहीं करना है। आपको परिवर्तित होना चाहिए क्योंकि नए चेंजेस, थोड़ा सा ट्रांजिशन आपको लाना होगा अपनी ज़िंदगी में, थोड़ा एडेप्टेबल बनना होगा, यानी परिस्थितियों के हिसाब से अपने आप को मोल्ड करना होगा, जैसे गीली मिट्टी अपने आप अपना शेप बदल देती है।
Stress management. स्ट्रेस का मतलब होता है तनाव, टेंशन। किसी चीज से अगर कोई परेशान है उसे हम स्ट्रेस कहते हैं। तो इस स्ट्रेस का मैनेजमेंट हम कैसे करेंगे, इसका प्रबंधन कैसे करेंगे, इससे पार कैसे पाएंगे? आपको एग्जाम्पल देता हूं। आपका एग्जाम है कल, ऐसा कोई नहीं होगा जो थोड़ा सा स्ट्रेस में नहीं होगा, थोड़ा प्रेशराइज फील नहीं करेगा। वो ये सोचेगा अरे कल जो आने वाला है शायद मैंने नहीं पढ़ा, या कल ये ना आ जाए जो मैंने नहीं पढ़ा, या कल को कोई अलग क्वेश्चन ना आ जाए, मेरे मार्क्स ना कम आ जाए। तो अपनी ज़िंदगी में सफलता ना पाने की जो एक गरज है, जो एक चिंता है, इसी को हम तनाव कहते हैं। ये एक छोटा सा तनाव है, इससे बड़े बड़े तनाव आते हैं। लोगों के बच्चे जो पैदा होते हैं उन वो ज़िंदगी भर उनको परेशानी होती है, लेकिन ऐसे लोग भी ज़िंदगी में जी रहे हैं। हमारे लिए तो स्ट्रेस है ही नहीं। अगर आपको स्ट्रेस के बारे में बात करो, ऐसे लोग जो जहाँ पर बमबारी होती है, जहाँ पर पानी के लिए नहीं है, खाने के लिए नहीं है, वो स्ट्रेस की मात्रा हम इमेजिन नहीं कर सकते। स्ट्रेस बहुत ज़रूरी है, क्योंकि देखिए अगर स्ट्रेस नहीं होगा तो आप ज़िंदगी में कैसे सक्सेस अचीव करेंगे। लेकिन होता यह है कि स्ट्रेस, जैसे मैंने कहा कि ज़िंदगी में उतार चढ़ाव आते हैं, तो जहां खुशी होगी वहां गम भी होगा। लेकिन जब ये स्ट्रेस आपका बहुत समय तक चलता रहे, ये तनाव आपके ज़िंदगी में या ज़िंदगी में इफेक्ट करने लगे, तब ये आपके शरीर को भी ख़राब करेगा, हेल्थ प्रॉब्लम क्रिएट करेगा। इसके अलावा दिमागी तौर पे आपको डिप्रेशन में ले जाएगा, हाइपरटेंशन में ले जाएगा, आपको ब्लड प्रेशर हो जाएगा, आप ठीक से अपने काम में ध्यान नहीं दे पाएंगे, आपकी नींद नहीं होगी, बहुत सारी चीज़ें होंगी। तो तनाव होता क्या है, तनाव का मतलब क्या है? तनाव का मतलब ये है, ये बहुत सारी चीज़ों से रिलेटेड होता है। इमोशनल, यानी आपका कोई नुकसान हो गया, आप इमोशन, आपके खुशी, आपका जो दुख है, वो चीज़ें आ रही हैं इसमें। दिमागी तौर पे आपको मेंटल प्रॉब्लम हो रही है, कोई आपके शरीर में दिक्कत आ गई, जैसे मान लीजिए आपके कमर में दिक्कत आ गई, या आपको कोई भी दिक्कत हो सकती है, है ना, फिजिकल, जैसे बॉडी में कोई आप शुगर के पेशेंट हो गए, तो ये बहुत सारे स्ट्रेस होते हैं। कभी सोशली आप रिएक्ट करते हैं, कोई जाति के बारे में, कोई रिलीजन के बारे में बोल देता है, आप एकदम रिएक्ट कर जाते हैं। और कई बार हम जो डिमांड जो डिमांड और थ्रेट के बारे में बात करते हैं, वो सबसे बड़े कारण है इसके स्ट्रेस के, इनको हम स्ट्रेसर्स कहते हैं। तो डिमांड और थ्रेट क्या हुआ? मान लीजिए आपको गाड़ी चाहिए अपने पिताजी से, अब बाइक आपको मिल नहीं रही है, आप आ गए स्ट्रेस में क्योंकि आपको बाइक नहीं मिल रही है। ये डिमांड है, इसकी ज़रूरत है या नहीं ये नहीं पता, लेकिन आपकी जब डिमांड्स पूरी नहीं होती, आपकी ज़रूरत पूरी नहीं होती, कभी भी कहते हैं कि भाई ज़रूरत की ज़रूरत क्या है, क्योंकि हमारी ज़रूरत हमारे ज़रूरत से ज़्यादा है, इसलिए ज़रूरत की ज़रूरत ज़रूरत है ही नहीं।
ये स्ट्रेसर है। दूसरा होता है थ्रेट। थ्रेट ज़रूर हो सकता है क्योंकि मान लीजिए आप ऐसे जंगल में जा रहे हैं, वहाँ पर आपको भेड़ियों का भेड़िए हो गया या जंगली जानवर का खतरा हो सकता है। अगर आप ऐसी कम्युनिटी में रहते हैं जहाँ पर दूसरी कम्युनिटी, बहुत सारे दूसरी कम्युनिटी के लोग रहते हैं और वहाँ पर कुछ ऐसा कुछ ऐसी चीज़ हो जाती है तो आपको हमेशा थ्रेट रहेगा कि भाई कोई हो ना जाए, तो हमेशा स्ट्रेस में रहेंगे आप। मैं आपको एग्जाम्पल देता हूँ इस थ्रेट, इस चीज़ के। देखिए, मान लीजिए आपका एग्ज़ाम आने वाला है और आपको लग रहा है कि यार मैं तो प्रिपरेशन नहीं कर पाया या मैं किसी समस्या में था, तो ये आपको स्ट्रेस देता है, ये आपको तनाव देता है, टेंशन देता है। इसके अलावा अगर आपकी ज़िंदगी में किसी का लॉस हो जाए, आपके मदर का, आपके फादर का, आपकी गर्लफ्रेंड का, आपके, ये तो नहीं बोलना चाहिए लेकिन फिर भी कई बार ये सबसे बड़ा बोझ है अपने कंधे पर अपने बच्चे का कि अर्थी ले जाना। कई बार बहुत ज़्यादा हमने ये देखा है कि इस ये आते ही जो माएँ हैं या पिताजी हैं बहुत परेशान हो जाते हैं, बहुत ज़्यादा स्ट्रेस हो जाता है। और इसकी हम क्या कल्पना करेंगे, जो हमारे पास है तो वो तो स्ट्रेस है ही नहीं। इसके अलावा हम ये होता है कि कभी-कभी हम लोगों से बात नहीं कर पाते हैं, हमारे लैंग्वेज पे हमारा कमांड नहीं होता है, हम ठीक से अपने आप को प्रेजेंट नहीं कर पाते। ये हमारे लिए एक बड़ा स्ट्रेस का या कहें कि तनाव का कारण होता है। और सबसे बड़ा देखा गया है कि जो नाइट टाइम होती है इसमें सबसे ज़्यादा एक्सीडेंट होते हैं। पता है आपको क्यों होते हैं? क्योंकि स्लीप नहीं हो पाती, लोग सो नहीं पाते और सोने की ना सोने के कारण बहुत सारे एक्सीडेंट होते हैं। तो जब ये इतना बड़ा कांड हो सकता है तो लैक ऑफ स्लीप, स्लीप अगर आप सात या आठ घंटे की नींद नहीं लेते हैं डेली तो आप हमेशा स्ट्रेस्ड रहेंगे, हमेशा तनाव में, दिक्कत में, शारीरिक परेशानी में रहेंगे। Stress management, तनाव का प्रबंधन किस तरीके से किया जाए, टेंशन को किस तरीके से आप as a human being, as an individual कैसे उसको डील करेंगे, क्योंकि स्ट्रेस तो कभी ख़त्म नहीं होगा। मान लीजिए आपकी, आपको किसी को फ़ोन करना है, बैटरी आपके मोबाइल की लो हो गई तो ये एक स्ट्रेस है। आप कहीं जा रहे हैं, बहुत ज़रूरी पहुंचना है, आपकी बाइक में पंचर हो गया है ना, या गाड़ी ख़राब हो गई, ये स्ट्रेस है। स्ट्रेस तो आपको आना ही आना है, लेकिन कई बार स्ट्रेस अच्छे होते हैं और स्ट्रेस ज़रूरी भी है ज़िंदगी में। मान लीजिए ये फायर अलार्म है, फायर अलार्म का आवाज़ आते ही आप एकदम टू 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 करके बहुत सारी चीज़ें बजती हैं। अब ये स्ट्रेस ये इसलिए होती है क्योंकि आपको स्ट्रेस आए। ये स्ट्रेस जो होता है ये आपको अलर्ट करता है। अलर्ट किससे करता है? जो आने वाला खतरा है उससे आपको अलर्ट करता है। तो स्ट्रेस ज़रूरी है। कई बार आपको कोई असाइनमेंट कंप्लीट करने होते हैं, कई आपका एग्ज़ाम होता है या कोई चीज़ होती है, उसके लिए आपको पढ़ाई करनी होती है या फिर कोई काम कंप्लीट करके देना होता है, तो ये स्ट्रेस तो अच्छा है। स्ट्रेस जो डेडलाइन का है वो अच्छा है, है ना। लेकिन होता ये है कि जब ये स्ट्रेस बहुत ज़्यादा समय तक रहे, बहुत ज़्यादा समय तक रहे, तो ये ऑपोजिट इफेक्ट में आता है, यानी कि आपको, आपके शरीर को, आपके दिमाग को पूरी तरीके से ख़राब करता है, यानी कि आपके दिलो दिमाग और आपके शरीर को ये ख़राब करेगा। तो आप जो कर सकते थे वो भी आप नहीं कर पाएंगे। चाहे स्कूल की बात कहें, चाहे आपके रिलेशनशिप में बात कहें, पत्नी हो, बच्चा हो, बीवी हो, पता पिता हो, किसी के साथ भी आप ठीक से बिहेव नहीं कर पाएंगे, आपका व्यवहार वैसा नहीं रहेगा क्योंकि आप स्ट्रेस में होंगे, तनाव में होंगे, क्योंकि आप तनाव से गुजर रहे हैं हर दिन प्रतिदिन। तो कैसे हम मैनेज करेंगे स्ट्रेस को? इसके लिए हमको एक प्लान बनाना होगा। हमें जानना होगा कि भाई कैसे हमारे जो दिनों दिन के प्रेशर है इसको मैं किस तरीके से अच्छी तरीके से डील करूं। यानी अपनी ज़िंदगी, अपना काम, अपने रिलेशनशिप, आपकी जो भी आपकी लोगों से रिलेशन है, इन ये सब आपको देखना होगा कि कहाँ कौन सा तनाव आ रहा है, किस तरीके से मुझे इससे पार पाना है। और आपको रिलैक्स करना होगा। रिलैक्स करना मतलब पिक्चर देख सकते हैं आप, मूवी देख सकते हैं, अपने दोस्तों से बात कर सकते हैं, कहीं घूमने जा सकते हैं। और फन, फन बहुत ज़रूरी है। जैसे कोई भी आप रिक्रिएशन का काम कर सकते हैं, जो यंग लोग हैं वो अपने पार्टनर से बात कर सकते हैं, बहुत सारी चीज़ें हैं। ध्यान रखिए Stress management की तीन चीज़ें हैं जिसको हम एबीसी कहते हैं। अब एबीसी देखिए क्या क्या है। Stress management जो है इसमें तीन चीज़ें आती हैं, ए बी सी। देखिए एबीसी में ए आता है एडवर्सिटी, इसको हम कहते हैं स्ट्रेसफुल इवेंट। एडवर्सिटी मतलब जो आप चाहते हैं वो नहीं हो रहा है। मान लीजिए आप पा-, किसी एग्जाम में पास होना चाहते हैं, मान लीजिए आप, अ, आईआईटी में एंट्रेंस लेना चाहते हैं, लेकिन वो एग्जाम नहीं क्लियर कर पा रहे आप, ये स्ट्रेसफुल है, स्ट्रेस है, एडवर्सिटी है। बिलीफ, इसका मतलब ये है कि क्या, किस तरीके से आप रिस्पॉन्ड कर रहे हैं। अगर ऐसा कुछ होगा तो मैं क्या करूंगा, मैं कैस, किस तरीके से बिहेव करूंगा, या ऐसा हो गया तो मैंने बिहेव अच्छी तरीके से नहीं किया, ये सारी बिलीव्स में आते हैं। कॉन्सिक्वेंसेज और actions and outcomes of the event. अगर कोई ऐसी चीज़ हो जाती है, मान लीजिए मैंने लॉटरी का टिकट लिया और मैंने सारे पैसे लॉटरी में लगा दिए और मैं जीत नहीं पाया, तो मेरी ज़िंदगी तो उसी समय स्टैंड स्टिल हो जाएगी। इसे हम कॉन्सिक्वेंसेस कहते हैं, रिजल्ट कहते हैं। Stress management, अगर आप स्ट्रेस का, तनाव का प्रबंधन करते हैं, इसको समझते हैं और किसी तरीके से आप में ये हुनर है कि इसको आप प्रबंधित कर सकें, यानी self management कर सकें या अपने आप सेल्फ कंट्रोल स्वयं में नियंत्रण कर सकें, तो बहुत अच्छा होगा। क्यों? क्योंकि आपकी लाइफ खुशनुमा होगी, आप अपने कामों को समय पे कंप्लीट कर पाएंगे, उनको फिनिश कर पाएंगे। इसके अलावा आप खुश रहेंगे और आप खुश रहेंगे तो आपका शरीर खुश रहेगा, दिल खुश रहेगा, दिमाग खुश रहेगा और आपके आसपास के लोग, चाहे फ्रेंड हो, फैमिली हो, सब खुश रहेंगे। आप ज़्यादा एनर्जेटिक रहेंगे, ऊर्जा आप, आप परिवार को देखें, देख सकते हैं, सोसाइटी को दे सकते हैं, समाज को दे सकते हैं और एक अच्छी ज़िंदगी आप जी पाएंगे जिसके लिए आप जन्मे हैं। तीन स्टेप्स क्या हो सकते हैं एक स्ट्रेस को मैनेज करने के लिए? तीन क्या स्टेप हो सकते हैं? अगर आपको अच्छी तरीके से ऐसे जीना है, खुशनुमा जीना है, तो आपको क्या करना होगा? सबसे पहले चीज जो आपको करनी होगी वो ये है कि पहले ये तो ये समझ लीजिए कि आप स्ट्रेस्ड हैं कि नहीं। आपको अगर यही नहीं पता लगेगा कि आप स्ट्रेस हैं कि नहीं, तो आप कैसे, कैसे इसको, अ, स्ट्रेस को जानेंगे और उससे उसको, उसका निदान कैसे कर पाएंगे। तो पहले देखिए, या आपको सर दर्द हो रहा है, नींद नहीं आ रही है, दुखी हैं आप, किसी चीज़ के बारे में बहुत ज़्यादा सोच रहे हैं, या डर आपको लगता है, किसी चीज़ के बारे में सोचते ही आपको डर सा महसूस होता है, बटरफ्लाई इन द स्टमक होती है, अगर आप ये ये सब चीज़ें हैं तो इसका मतलब आप स्ट्रेस में हैं, आप तनाव में हैं, आप टेंशन में हैं, आप मानसिक दबाव में हैं। उसके बाद आप ये जानने की कोशिश करिए कि स्ट्रेस को किस तरीके से दूर किया जाए, या ये कहें कि कौन सी चीज़ आपको स्ट्रेस दे रही है, ये सब जो चीज़ें हो रही क्यों हो रही है। क्या आपके एग्जाम के कारण, पढ़ाई के कारण, आपके परिवार में कोई दिक्कत है, कोई परेशानी आ रही है, क्या आपके पास पैसे नहीं है, क्या आप ठीक से खाना नहीं खा रहे हैं? ऐसे तमाम कारण हो सकते हैं जिसको आप जान सकते हैं कि मुझे क्यों स्ट्रेस हो रहा है, क्यों मैं तनाव में हूं। और उसके बाद आखिर में जब आप ये जान जाएंगे तब आप लगाएंगे अपने Stress management मेथड, यानी कि वो सारी तकनीकें जिससे आप स्ट्रेस को दूर कर पाएंगे। पहली चीज टाइम, समय। आपका जो ज़रूरी काम है, हम लोग क्या करते हैं ना कि ऐसी चीज़ों के बारे में सोचने लगते हैं, यार पड़ोसी के घर कार आ गई, यार पड़ोसी का जो शर्मा जी का लड़का है वो तो उसने ये क्लियर कर लिया, वो एग्जाम क्लियर कर लिया। हम दूसरों की चिंता करते हैं, हम अपनी चिंता नहीं करते। हमारा एक समय है, हमारी एक ज़िंदगी है, हम दूसरों पे कहाँ पूरी तरह डिपेंडेंट नहीं है ना। हम जब तक आगे नहीं बढ़ेंगे तब तक कैसे नहीं, कैसे काम नहीं होगा। इसका मतलब ये है कि आपको अपने दोस्त के पास जाना है, या अपने पार्टनर के पास जाना है, या अपने माँ बाप के पास जाना है, या अपने किसी भी जिन पे आप विश्वास करते हैं उनके पास जाना है, उनसे बात करनी है और उनकी राय सुननी है। क्योंकि आप जब स्ट्रेस में होते हैं तो आपका दिमाग काम करना बंद कर देता है, तो आपको किसी की ना किसी की राय लेनी पड़ेगी। वो इस तरीके से अगर आप विदेशों में जाएंगे तो वहाँ काउंसलर होते हैं, एक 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 घंटे के सौ सौ डॉलर ले लेते हैं वो, और वो आपको केवल काउंसल करते हैं, आप बोलते हैं वो सुनते हैं। आपको रिलैक्स करना होगा, एक्सरसाइज करना होगा, मेडिटेशन करना होगा, आप योगा कर सकते हैं, पिक्चर देखिए आपके फेवरेट स्टार की, और सबसे बड़ी बात है वो सारी चीज़ें करिए जो आपको खुशी देती है, जो आपको आनंद देती है। गलत काम नहीं करना है, जो लीगल काम है वो करने हैं। क्या तरीके।